Welcome back everyone, welcome to civil service study practice set number 82 पर आ जाइए। UPPSC PCS की ये टेस्ट सीरीज चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Current Affairs के प्रश्नों पर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इन सभी टेस्ट का Pdf और फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। और Playlist इसकी बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 82 या आगे जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हो। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र संघ का सदस्य नहीं है? Mauritius, Brunei, Vietnam, Singapore. देखिए ये भी एक प्रश्न पूछने का तरीका है, ये आसियान की बात कर रहा है वैसे, ठीक है। तो प्रश्न कहना चाह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन आसियान का मेंबर नहीं है, तो पूर्ण रूप से भी याद रखिएगा उसको, ठीक है। ब्रुनेई है, वियतनाम है, सिंगापुर है, मॉरिशस नहीं है। दस सदस्य देश हैं इसमें। तो दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का संघ यानी आसियान एक क्षेत्रीय संगठन है जिसे एशिया प्रशांत के उत्तर औपनिवेशिक राज्यों के बीच बढ़ते तनाव के चलते राजनीतिक और सामाजिक स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया था। आसियान का एक आदर्श वाक्य भी है, वो है एक दृष्टि, एक पहचान, एक समुदाय। और इसके जो दस मेंबर हैं वो कौन-कौन से? Singapore, Malaysia, Philippines, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Myanmar, Thailand और वियतनाम, ठीक है। एम से मलेशिया और म्यांमार दो हैं इसमें, मॉरिशस नहीं है। और आसियान, ठीक है, मॉरिशस जो है आसियान का मेंबर नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। राष्ट्रमंडल यानी कॉमनवेल्थ के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? राष्ट्रमंडल 26 देशों का एक संगठन है और इसकी स्थापना 1969 में लंदन घोषणा पत्र द्वारा की गई थी। राष्ट्रमंडल देश पूर्व में ब्रिटिश उपनिवेश रह चुके हैं। ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड राष्ट्रमंडल के विकसित राष्ट्र हैं। देखिए राष्ट्रमंडल छप्पन देशों का संगठन है, सही है स्टेटमेंट। राष्ट्रमंडल देश पूर्व में ब्रिटिश उपनिवेश रह चुके हैं, ये भी सही है। ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड राष्ट्रमंडल के डेवलप्ड कंट्री हैं, ये भी सही है। इसकी स्थापना 1969 में नहीं, ये गलत है, ठीक है। लंदन घोषणा पत्र तो है 1949 में। तो राष्ट्रमंडल छप्पन देशों का एक संगठन है जिसमें मुख्य रूप से पूर्व में ब्रिटिश उपनिवेश रह चुके राष्ट्र शामिल हैं और इसकी स्थापना 1949 में लंदन घोषणा पत्र द्वारा की गई थी। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत है, वही अपना आंसर है। राष्ट्रमंडल के सदस्य मुख्य रूप से अफ्रीका, मैक्सिको, एशिया और प्रशांत में स्थित हैं। उनमें से कई उभरती अर्थव्यवस्थाओं में इस समूह के तीन यूरोपीय सदस्य साइप्रस, माल्टा और यूनाइटेड किंगडम है। राष्ट्रमंडल के विकसित राष्ट्र ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड हैं। राष्ट्रमंडल में गणराज्य और राज्य दोनों शामिल हैं, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट है याद रखने के लिए।
और इसको भी आप पढ़ लीजिएगा पीडीएफ से। और रिसेंट की जो न्यूज़ है, वर्ष 2021 में बारबाडोस ब्रिटिश सम्राट को राज्य की प्रमुख की भूमिका से हटाने और उन्हें एक राष्ट्रीय सरकारी अधिकारी के साथ प्रतिस्थापित करने वाला अट्ठारहवां देश बन गया। अगर प्रश्न पूछा जाए तो बारबाडोस है वो। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर अजय, निम्नलिखित में से कौन सा देश नॉर्डिक देशों में शामिल नहीं है? Denmark, Greenland, Finland, Iceland. Important सवाल है, कई बार टेस्ट सीरीज में देखा होगा आपने। आइसलैंड है, फिनलैंड है, डेनमार्क है, ठीक है, ग्रीनलैंड नहीं है। इसके अलावा स्वीडन है, नॉर्वे है। तो स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क और आइसलैंड को सामूहिक रूप से नॉर्डिक देशों के रूप में जाना जाता है। नॉर्डिक देशों का जो मॉडल है वो मुक्त बाजार, पूंजीवाद और समाज कल्याण का एक अद्वितीय संयोजन है। तो याद रखिएगा इनको, स्वीडन नॉर्वे या नॉर्वे स्वीडन, फिनलैंड डेनमार्क और आइसलैंड। ई सिम, इलेक्ट्रॉनिक सिम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट है, बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। यह एक नियमित सिम कार्ड चिप के समान हार्डवेयर में स्थायी रूप से एम्बेडेड होता है। और दूसरा स्टेटमेंट है, उपयोगकर्ता यानी जो यूज़र्स हैं किसी भी भौतिक सिम कार्ड को प्रतिस्थापित किए बिना बिना किए बिना ऑपरेटरों को जो है स्विच कर सकते हैं। देखिए ई सिम की फैसिलिटी जो है, जो नए मोबाइल आ रहे हैं, ठीक है, उनमें है, सब में नहीं है। और ख़ासकर जो एप्पल की जो सीरीज़ है मोबाइल फ़ोन्स की, उसमें जो है डुअल सिम होता है, वो एक सिम जो है फिज़िकल सिम होता है जो नॉर्मल जो लगता है फ़ोन में, और एक ई सिम होता है, ठीक है, वो फिज़िकली नहीं होता है। तो उसी से रिलेट करते हुए दोनों स्टेटमेंट है ये, और ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। बिना भौतिक सिम के जो है उसमें ऑपरेटर को स्विच कर सकते हैं, जो भी ऑपरेटर है, एयरटेल हो गया, जियो हो गया, तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट ये। तो ई सिम को पहली बार जो है वर्ष 2012 में उपयोग किया गया था, और ये है एम्बेडेड सिम है, जो एक नियमित सिम कार्ड चिप के समान हार्डवेयर में स्थायी रूप से एम्बेडेड होता है। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। पारंपरिक सिम कार्ड की तरह ई सिम में भी कुछ घटक होते हैं जो फ़ोन के आंतरिक भागों का हिस्सा होते हैं और वे भी उसी तरह कार्य करते हैं, ठीक है। दूरसंचार ऑपरेटरों तथा अन्य उपभोक्ताओं के लिए एक विशिष्ट पहचानकर्ता के रूप में कार्य करते हुए जब वे कॉल करते हैं, टेक्स्ट भेजते हैं, तो आपके स्मार्टफोन तक जो है पहुंच जाते हैं। इस तरह के प्रश्न यूपीएससी के फेवरेट होते हैं और यूपीएससी पूछ लेती है, लेकिन पीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिए इसको। इसमें मदरबोर्ड से जुड़ा होने से जो है रीप्रोसेसिंग की भी अनुमति होती है, जिससे उपयोगकर्ता किसी भी भौतिक सिम कार्ड को प्रतिस्थापित किए बिना, ठीक है, बिना किसी फिजिकल सिम के यानी बिना ऑपरेटर को जो है स्विच कर सकते हैं वो। तो फिजिकल सिम की ज़रूरत नहीं है ई सिम में।
क्वेश्चन नंबर पाँच पर आ जाइए, निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए, सूडान, मिस्र, यमन, इराक। उपरोक्त देशों में से कौन से सऊदी अरब के साथ सीमा साझी करते हैं? ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं, यूपीएससी में भी पूछे जा रहे हैं और यूपीपीसीएस में भी। देखिए, सऊदी अरब के सीमा साथ जो सीमा साझी करते हैं, सूडान तो नहीं करता क्योंकि बीच में रेड सी आ जाती है, लाल सागर, ठीक है। मिस्र भी नहीं करता क्योंकि सामने से लाल सागर आ जाता है और ऊपर से एक देश जो है बीच में आ जाता है, तो उसकी जो स्थलीय सीमा सऊदी अरब के साथ नहीं मिल पाती। यमन है और इराक है, तो इसका आंसर हो जाएगा दो और चार, यानी ऑप्शन नंबर ए। तो सऊदी अरब से जुड़ी विभिन्न देशों की सीमाओं की बात करें तो उत्तर में जॉर्डन, इराक तथा कुवैत से लगी है, पूर्व में फारस की खाड़ी, कतर, संयुक्त अरब अमीरात और ओमान से लगी है, दक्षिण पूर्व में ओमान के हिस्से से लगी है और दक्षिण और दक्षिण पश्चिम में जो है यमन से लगी है और पश्चिम में लाल सागर और अकाबा की खाड़ी से लगी है। तो यह है सऊदी अरेबिया। देखिए बीच में आ गई रेड सी, लाल सागर, तो इसलिए सूडान की सीमा नहीं लग पाती है, ठीक है। और इजिप्ट यानी मिस्र की भी नहीं लग पाती है क्योंकि आगे से लाल सागर है, ऊपर से जाकर जॉर्डन की स्थलीय सीमा उसको रोक रही है ऊपर देखिए। बाकी जॉर्डन की लगी है, इराक की लगी है, ठीक है, यमन की लगी है, ओमान की लगी है और संयुक्त अरब अमीरात की लगी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। पोषक अनाज के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? इसकी खेती मुख्य रूप से समशीतोष्ण क्षेत्रों में, शुष्क क्षेत्रों में और सीमांत क्षेत्रों पर की जाती है। इन अनाजों के प्राचीनतम प्रमाण सिंधु सभ्यता में मिले हैं और चीन जो है विश्व में बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक है और पोषक अनाज गेहूँ और चावल की तुलना में अधिक सस्ता और पौष्टिक है। देखिए चीन नहीं बल्कि भारत विश्व में बाजरे का सबसे बड़ा उत्पादक है, यही गलत है और यही अपना आंसर है। पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है और डी वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तो पोषक अनाज शब्द जो कई छोटे बीज वाले फसलों को संदर्भित करता है, जिसकी खाद्य फसल के रूप में मुख्य रूप से समशीतोष्ण, उष्ण, उपोष्ण कटिबंधीय और उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में शुष्क क्षेत्रों में सीमांत भूमि पर की जाती है, ठीक है। अब देखिए भारत में उपलब्ध कुछ सामान्य फसलों में जो है बाजरा, रागी, ज्वार, समा, बाजरा और बरीगा, ठीक है, इसमें शामिल है। बाजरा रागी यानी फिंगर मिलेट, ज्वार हो गया सोरघम, समा हो गया छोटा बाजरा और बाजरा हो गया मोती बाजरा और बरीगा हो गया प्रोसो मिलेट। इन अनाजों के जो प्रमाण हैं सबसे पहले मिले थे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, सिंधु घाटी में पाए गए थे और ये भोजन के लिए उगाए गए पहले पौधों में से एक थे। यह लगभग 131 देशों में पाया जाता है और एशिया अफ्रीका में लगभग 60 करोड़ लोगों का पारंपरिक भोजन है। विश्व में पोषक विश्व में जो भारत है वो पोषक अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक है, इसमें चीन वाला स्टेटमेंट गलत है। और यह हिस्सा वैश्विक उत्पादन का बीस प्रतिशत और एशिया में उत्पादन का अस्सी प्रतिशत है, बहुत ज़्यादा है।
ठीक है, उच्च प्रोटीन होता है, इसमें फाइबर होता है, विटामिन होते हैं और लोह तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, खनिज लवण पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। ठीक है, पैसे की दृष्टि से कम खर्चीला है और पौष्टिक है और गेहूँ एवं चावल से बेहतर होता है ये। ये करंट में एक Polity का सवाल आ गया है। ठीक है, महान्यायवादी इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, कई बार हमने प्रश्न बनाया इस पर। भारत का महान्यायवादी यानी AGI, attorney general of India के संदर्भ में तीन कथन है, बताने के इनमें से कौन सा सही है। देखिए, महान्यायवादी देश का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है, राष्ट्रपति के प्रसाद पत्र पद धारण करता है और महान्यायवादी को संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही में बोलने का अधिकार है, भाग लेने का अधिकार है। एक लाइन और ऐड कर देता, मत देने का अधिकार है तो गलत हो जाता। फिलहाल करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट, कोई भी गलत नहीं है। डी है इसका आंसर। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप UPPCS और आर ओ आर ओ की फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं, यानी पेड Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो भारत का महान्यायवादी यानी एजी संघ की कार्यकारिणी का एक अंग है और महान्यायवादी देश का सर्वोच्च कानूनी अधिकारी होता है। इसका प्रावधान है संविधान के अनुच्छेद 76 में। महान्यायवादी को हटाने की प्रक्रिया और आधार जो है संविधान में नहीं बताया गया है। वो राष्ट्रपति के प्रसाद पत्र पद धारण करता है। इसका मतलब क्या हुआ, राष्ट्रपति द्वारा किसी भी समय उसको हटाया जा सकता है। जो महान्यायवादी है वो संसद के दोनों सदनों या उसकी संयुक्त बैठक में और संसद की किसी भी समिति में कार्यवाही में वो बोल सकता है, भाग ले सकता है, जिसका वह सदस्य नामित किया जाता है, लेकिन उसे वोटिंग राइट्स नहीं होता, मत देने का अधिकार उसको नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर आठ पर आ जाइए। निम्नलिखित देशों पर विचार करना है। ये देश हैं चीन, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान। आपको बताना है कि उपरोक्त देशों में से किर्गिस्तान के साथ सीमा साझी करते हैं कौन कौन। किर्गिस्तान के साथ सीमा चीन की लगी है, किर्गिस्तान के साथ सीमा तजाकिस्तान की लगी है, उज्बेकिस्तान की लगी है, तुर्कमेनिस्तान की नहीं लगी। जहाँ जहाँ तुर्कमेनिस्तान है उसको एलिमिनेट कर दीजिए, इसका आंसर मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी वन, थ्री और फोर। तो क्यों पूछा गया है सवाल? हाल ही में किर्गिस्तान और तजाकिस्तान के बीच हिंसक सीमा संघर्ष में लगभग सौ लोग मारे गए और कई घायल हो गए। किर्गिस्तान की जो सीमा है, तो प्रश्न पूछने का तरीका कुछ भी हो सकता है, ठीक है। एग्जामिनर जो उसका बेस है उससे पूछ सकते हैं, या वो क्यों न्यूज़ में था कि सौ लोग मारे गए उससे पूछ सकते हैं। किर्गिस्तान की सीमा उत्तर में कजाकिस्तान से, दक्षिण पूर्व में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना से, दक्षिण पश्चिम में तजाकिस्तान से और पश्चिम में लगी है उज्बेकिस्तान से। नहीं लगी है तो किससे? तुर्कमेनिस्तान से। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। मानव विकास सूचकांक निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? मानव विकास सूचकांक जारी किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा।
तो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी मानव विकास रिपोर्ट या सूचकांक 2021-22 के अनुसार भारत वर्ष 2022 के लिए मानव विकास सूचकांक पर एक सौ नवासी देशों में 132वें स्थान पर है, जो पिछले वर्ष से दो स्थान नीचे है। 132 रैंक है। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। सतत विकास लक्ष्यों के संदर्भ में तीन कथन बताना कि इनमें से कौन सा सही होगा। वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा सतत विकास लक्ष्यों को अपनाया गया था और इन्हें वर्ष 2025 तक हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है और ये सहस्राब्दी विकास लक्ष्यों पर आधारित हैं। बताइए। सवाल इंपॉर्टेंट है, सीधा एक स्टेटमेंट बनाकर पूछा जा सकता है कि सतत विकास लक्ष्यों को जो हासिल करने का लक्ष्य कब तक है? 2030 तक है, 20 तक नहीं है, 25 तक नहीं है। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, पहला और तीसरा यहाँ पर सही है। तो जहाँ जहाँ दो है उसको हटा दीजिए, आंसर मिल जाना है। तो सतत विकास लक्ष्य यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को वैश्विक लक्ष्यों के रूप में भी जाना जाता है। वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा गरीबी को समाप्त करने, पृथ्वी की रक्षा करने और यह सुनिश्चित करने के लिए कि वर्ष 2030 तक सभी लोग शांति और समृद्धि के लक्ष्य को प्राप्त कर सकें, इस क्रम में इसे एक सार्वभौमिक आह्वान के रूप में अपनाया गया था। सत्रह लक्ष्य हैं ये, ठीक है, सत्रह सतत विकास लक्ष्य जिसमें एक क्षेत्र में कार्यवाही दूसरे क्षेत्र में परिणामों को प्रभावित करेगी और विकास को सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय स्थिरता को संतुलित करेगी। देखिए, इन्हें वर्ष 2030 तक हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है, तो दूसरा स्टेटमेंट हो गया गलत, तीसरा वाला करेक्ट है। यह सहस्राब्दी विकास लक्ष्यों की सफलता के आधार पर बनाए गए हैं, जिसमें जलवायु परिवर्तन, आर्थिक असमानता, नवाचार, संधारणीय उपभोग, शांति और न्याय जैसे नए क्षेत्रों सहित अन्य प्राथमिकताएँ शामिल हैं। और सवाल बनते हैं इससे यूपी पीसीएस में। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा स्थल मृतकों का टीला के रूप में जाना जाता है? इसका आंसर है मोहनजोदड़ो। बहुत पूछा गया प्रश्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो मोहनजोदड़ो स्थल, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला, सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थलों में से एक है। और मोहनजोदड़ो की खुदाई जो है वर्ष 1920 में शुरू हुई थी और वर्ष उन्नीस तक कई चरणों में जारी रही और अभी तक इसके केवल एक छोटे से हिस्से की ही खुदाई की गई है। मोहनजोदड़ो की प्रागैतिहासिक प्राचीनता की खोज वर्ष 1922 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के राखलदास बनर्जी के द्वारा की गई थी। एक आधा प्रश्न हेडक्वार्टर से आता है स्टेट पीसीएस में, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी आईएलओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है?
जिनेवा के स्विट्जरलैंड में। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था है। वर्ष 1919 में वर्साई की संधि द्वारा एक राष्ट्र की एक संबद्ध एजेंसी के रूप में इसकी स्थापना हुई थी और वर्ष 1946 में यह संयुक्त राष्ट्र से संबद्ध पहली विशिष्ट एजेंसी बन गया। इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। एक यूनिकॉर्न किसी भी निजी स्वामित्व वाली कंपनी है जिसका बाजार पूंजीकरण डैश अमेरिकी डॉलर से अधिक है। ये रिक्त स्थान में क्या आएगा? पच्चीस अमेरिक पच्चीस बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक, पचास बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक, सौ बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक या एक बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक। ठीक है, सौ बिलियन तो बहुत ज़्यादा है, एक बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक डी है इसका आंसर। तो एक यूनिकॉर्न किसी भी निजी स्वामित्व वाली फर्म है जिसका बाजार पूंजीकरण एक बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक है, जो भारत है अमेरिका और चीन के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप पारिस्थितिक तंत्र बन गया है और भारत में पिछहत्तर हज़ार स्टार्टअप हैं। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की स्थापना किस मंत्रालय के अंतर्गत की गई? गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, सूचना एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। इसका आंसर है होम होम मिनिस्ट्री, ठीक है, केंद्रीय गृह मंत्रालय। तो राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की स्थापना केंद्रीय गृह मंत्रालय के अंतर्गत वर्ष उन्नीस सौ छियासी में की गई थी और यह राष्ट्रीय पुलिस आयोग और गृह मंत्रालय के कार्यबल की सिफारिशों के आधार पर स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। भारतीय चुनाव आयोग यानी इसको कह लो भारतीय निर्वाचन आयोग या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के में से कौन सा करेक्ट है। देखिए, यह केवल लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं के चुनावों का प्रबंध करता है। इसमें एक होता है मुख्य चुनाव आयुक्त और दो होते हैं अन्य चुनाव आयुक्त। मुख्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की तरह ही उसके पद से हटाया जा सकता है। सवाल इंपॉर्टेंट है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी भारत के निर्वाचन या चुनाव आयोग से संबंधित। अगर केवल लोकसभा राज्यों की विधानसभाओं के चुनावों का प्रबंधन करेगा तो राज्यसभा के चुनाव कौन करवाएगा, राष्ट्रपति के कौन करवाएगा, उपराष्ट्रपति के कौन करवाएगा। केवल वाला जो वर्ड अधिकतर स्टेटमेंट गलत करवाता है, यहाँ भी गलत है। एक मुख्य चुनाव आयुक्त, दो अन्य आयुक्त होते हैं, सही है स्टेटमेंट। और इसके जो आयुक्त होते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, उनको वैसे ही हटाया जाता है जैसे कि सुप्रीम कोर्ट के जजों को हटाते हैं। और प्रक्रिया आपको पता ही है, विशेष बहुमत वाली भी है, ठीक है, विशेष बहुमत वाली ही है, यानी इम्पीचमेंट के द्वारा हटाया जाएगा उनको। महाभियोग की प्रक्रिया लोकसभा में बिल ले आओ या राज्यसभा में, दोनों के अलग अलग, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रपति की मोहर। तो फिलहाल पहला वाला गलत है, दूसरा तीसरा सही है। और करेक्ट यहाँ पर ढूंढना है तो जहाँ जहाँ एक है उसको हटा दीजिए, केवल दो और तीन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
तो भारत का चुनाव आयोग यानी election commission of India Bharat में लोकसभा के, राज्यसभा के, राज्यों की विधानसभाओं के, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के कार्यालयों के चुनावों का संचालन करता है। पहला स्टेटमेंट गलत है। देखिए, मूल रूप से जब आयोग बना था तो उसमें केवल एक चुनाव आयुक्त था, लेकिन चुनाव आयुक्त संशोधन अधिनियम 1989 के द्वारा इसे एक बहुसदस्य निकाय बना दिया गया, यानी एक हो गया इसमें मुख्य चुनाव आयुक्त और दो हो गए अन्य आयुक्त। जब ये रिटायर हो जाता है तो इन्हीं में से कोई बना दिया जाता है। ऐसी प्रक्रिया चली आ रही है काफ़ी टाइम से। देखिए, मुख्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की तरह ही हटाने की प्रक्रिया के माध्यम से पद से हटाया जा सकता है। तो पंद्रह प्रश्न थे ये, इसमें अधिकतर बारह प्रश्न करंट के होंगे, तीन प्रश्न जीएस स्टैटिक के आ गए। इनकी प्रैक्टिस एक से दो बार कर लीजिएगा। बाकी ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप इसकी फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हैं जो चल रही है Telegram पर। धन्यवाद।